NCC ABN, C Certified Exam, Objective Question और आज का टॉपिक है The NCC, इस टॉपिक से रिलेटेड टोटल 44 कोउच्चन है कौन बने गाज का विनर, विनर वही होगा जिनका 44 में 44 कोउच्चन का अंसर कॉरेक्ट होंगे एक एक अटेम्ट में सभी को जहिन, चलिए शुरू करता आज का टेस्ट, टेस्ट पूरा दिजिएगा एक कोउच्चन के लिए आपको मात्र 15 सिकने का टाइम मिलता है और डेली कुई टेस्ट चलता है यह तो फरस्ट कोउच्चन आज का NCC का पूरा नाम लिखो आपसन है, नेशनल करेट क्रॉप्स, बी नेशनल करेट कोड, शी नेशनल करेट कोड, या फिर डी नन करेट कोड, टाइम शुरू हो चुका है एक कोउच्चन के लिए आपको मात्र 15 सिकने का टाइम दूँगा, जो कि आपको टाइम इधर चल रहा है बगल में तो टेस्ट पूरा देना है, और डेस टाइम से टेस्ट देंगा, ठीक है, बाकि लाइफ वलास आप करन्यू करेंगे, चले जल्दी, फूल फॉर्म अफ एंसी सी बताना, टाइम आप, तो एंसी सी का फूल फॉर्म होता है, कोडेक टांसर होगा, आपसन, सी, नेशनल करेट कोर, काफी लोग ऑप्सन ए लिखे थे, तो आप लोग गलत हो, सी वाले सही है, शेकर्ड कोश्चन, भारत में एंसी सी की अस्थापना, शन, कितने में की गई थी, ऑप्सन है, 16 जुला इनीस से बर्तालीस में, बी, 16 अप्रेल इनीस से बर्तालीस में, सी, 15 जुला इनीस से टालीस में, टाइम शुरू हो चुका, यानि एन्सी सी की सुरुवात, भारत में कब की गई, डेट और इयर दोनों साथ में, ऑप्सन आपके सामने है, चलि जल्दी, हुए नमाज एन्सी से इस्टेश्टी इंडिया, टाइम आप, तो कॉरेक्ट अन्सर होगा, भारत में ए जुल्ला जुलाई उन्सवारतालिस को अस्थापना के गई थी, ऑप्सन नेवाले साहिए, नेक्स्ट कोस्ट नमाज थाड, एन्सी सी में, कितने निदे साला यानि डाइरेक्ट रेट्स है, ऑप्सने सुल्ला, बी सत्रा, शी आठारा, या फुडी उन्नीस, टाइम टाइम अप, पंदरा सेकिंड काई टाइम है, इधर जो चल रहा, तो लिमिट टाइम में आंसर बताना है, कोरेक्ट आंसरों का आप्सन भी टोटल शत्रा डेलेक्ट रेट्स है, कोईस्ट नमाज फूर, एन्सी सी का मोटो क्या है, आप्सन है, एक्ता और इमांदार, बी त या फिर एक्ता और अनुषासन है, टाइम अप, तो एन्सी सी का मोटो एक्ता और अनुषासन होता है, आप्सन डी वाले से ही, नेक्स्ट, कॉष्ट नमाज फाइफ, एन्सी सी में कितने अस्तरों पर प्रसिछड यानि ट्रेनिंग दिया जाता है option तीन अस्तर उपर B चार अस्तर उपर C पांच अस्तर उपर या फोड़ी छो अस्तर उपर time शुरू हो चुका है यानि NCC में कितने लेवल पर ट्रेनिंग दिया जाता है option 3, 4, 5 या छो लेवल पर चले जल्दे time आप तो NCC में तीन लेवल यानि तीन अस्तर पर ट्रेनिंग दिया जाता है option A वाले से ये जो कि आपका है आर्मी, एर और नवल question 6 NCC के प्रथम निदेशा कौन थे option ए शुदर्शन फाकिर B करनल जीजी वैबूर श्रीप पंडित हिर्दयनात कुझरू या फोड़ी लेव्टिनेट जनरल गुरुवीर पालसी time शुरू हो चुका NCC के प्रथम निदेशा कौन थे चली fast answer सभी का जल्दी से आना चीए without any time is बाकि आप light class तेज़स चनल पे continue करेंगे time अफ हो चुका है NCC के प्रथम निदेशा क करनल जीजी वैबूर थे option B वाले सही है next question number 7 भारत में NCC की शुरुवात किस ने की थी option है सुदर्शन फकिर ने बिर रविननात टेगोर ने शीप पंडित हिर्दनात कुझरू ने या फोड़ी बंकिम चंद चटर जी ने time शुरू हो चुका है भारत में NCC की शुरुवात किस व्यक्ति ने किया था option सुदर्शन फकिर रविनना टेगोर पंडित हिर्दनात कुझरू या फिर बंकिम चंद चटर जी time अफ तो भारत में NCC की शुरुवात पंडित हिर्दनात कुझरू ने किया था option C वाले से यह इस सारे question आपके exam में पूछे गए ठीक है original है इसा books में भी जल्दी नहीं मिलेगा next question number 8 NCC का मुख्याले कहां इस्तित है option है लखनव में B पतना में C जैपूर में या फिर दिल्ली में टाइम शुरू हो चुका है वेर इस दे हेड़ क्वार्टर आफ एन्सीसी option लखनव B पतना C जैपूर या फिर D दिल्ली only 15 seconds for one question टाइम आप तो NCC का हेड़ क्वार्टर दिल्ली में है option D वाले सही है count करते रहना कितना सही करते हो question number 9 A.N.O का पूरा नाम लिको option है associate NCC office B. associate NCC officer C. assist NCC officer या फिर D. associate NCC officer टाइम सुरू हो चुका full form of A.N.O चलिए जल्दी spelling ध्यान देना नहीं तो फस होगे इसमें भी काफी लोग फसते है जो पढ़के नहीं आते ध्यान नहीं देते है time up A.N.O जो हमारे NCC teacher होते है इनका full form होता है associate NCC officer यानी option D. वाले सही है question number 10 NCC में बाली का अश्कंद की अस्थापना जुलाई कितना में हुई option 1949 में B. 1950 में C. 1902 में या फिर D. 1914 में time सुरू हो चुका सभी का answer जल्दी सा आना चीए NCC में बाली का अश्कंद की अस्थापना कब हुई थी first और 2 second time up तो NCC में गल्स डिविजन की अस्थापना 1949 में हुआ था option ये वाले सही है next question number 11 NCC के जहंडे में कितने रंग है option ने 4 रंग B. 3 रंग C. 5 रंग time शुरू चुका how many colors are in the flag of NCC option 4 रंग B. 3 रंग C. 5 रंग या 4 रंग time up NCC के जहंडे में 3 रंग होते है option B वाले सही है next question number 12 NCC का जहंडा कीन रंगों की पट्टियों से बना है option ने लाल B. गहरा बुलू C. हलका बुलू या फिर इन में से सभी time शुरू हो चुका है यानि जो हमारे NCC फ्लेग होता है उसमें कौन कौन से कलर होते option आपके सामने है लाल गहरा बुलू हलका बुलू या इन में से सभी fast time up तो NCC के जहंडे है तीन रंग होते है जो की तीनो दिया हुआ option D होगा इन में से सभी question number 13 NCC सौंग किसने लिखा option आपसने सुदर्शन फकिर ने B. रविनाथ टेगोर ने C. पंडित हिर्द्यानाथ कुंजरू ने या फिर्दी बंकिमचन चटर जी ने time शुरू हो चुका who wrote NCC सौंग जो की हमारा सौंग है हम सभ भारती है option सुदर्शन फकिर रविनाथ टेगोर पंडित हिर्द्यानाथ कुंजरू या फिर बंकिमचन चटर जी ने लिखा है time up NCC सौंग सुदर्शन फकिर ने लिखा option A वाले सही है question number 14 NCC का जहंडा कब बना है option 1942 में B. 1950 मे C. 192 मे E. 1424 मे time शुरू हो चुका है NCC का जहंडा कब बना है 1941 में 1950 52 में या फिर 1954 में चलिए हरी आप time up तो NCC का फ्लेग 1954 में बना है option D वाले सही है next 50 number I. M. A किस जगह में अवस्थित है option मुंबई में B. दिल्ली में C. देहरादुन में या फिर D. पूरे में time शुरू हो चुका है I. A. में किस जगह में है मतलब कि कहां इस्थित है option मुंबई में दिल्ली में देहरादुन में या फिर पूरे में time आप आइए में देहरादुन में इस्थित है option C वाले सही है next question number 16 NCC दिवस किस डेट को मनाया जाता है option C. चार नॉमबर को B. नॉमबर के दुसरे रविवार को C. चौदा नॉमबर को या फिर D. नॉमबर के चौथा रविवार को time शुरू है चुका on which date we celebrate NCC day चार नॉमबर नॉमबर के दुसरे रविवार चौदा नॉमबर या फिर नॉमबर के चौथे रविवार को time up तो NCC दिवस प्रतिक वर्स नॉमबर के चौथे रविवार को मनाते हैं option D वाले सही है next 17 नॉमबर WTA लो का पूरा नाम दिखो option है whole time ladies officers D. whole time lady officers C. whole timer lady officers या फिर D. whole time lady office time शुरू हो चुका full form of WTA लो चली चल्दी spelling ध्यान देना नहीं तो फस होगे fast time up WTA लो का full form whole time lady officers बता है option B वाले सही है next 18 नॉमबर आर्मी का सबसे छोटा rank बता है option है शिपाही B. Colonel C. General या फिर D. Phil Marshal time सुदू हो चुका है which is the lowest rank of the army शिपाही Colonel C. General या फिर D. Phil Marshal चली यह fast बहुती अच्छा और easy question है time up तो आर्मी का सबसे छोटा rank शिपाही यानी soldier का होता है option A वाले सही है next question number 19 NCC air wing की शुरुवात कब से हुई option है 1948 में B. 1950 में C. 1922 में या फिर D. 1947 में time सुरू हो चुका NCC में तीन wing से ना आर्मी एर नमल तो NCC air wing कब सुरू किया गई इसके अस्थपना कब हुई 48 में 50 में 52 में या फिर 47 में चली फास्ट time up तो NCC air wing की शुरुवात है 1950 में होई थी option B वाले सही है next 20 नमबर श्रंपूर्ण भारत में NCC के कितने निदे साले है option 15, B 19, C 20 या फिर 47 time शुरू हो चुका तरब पूरे all over इंडिया में NCC के कितने डिरेक्टरेट है option आपके सामने है 15, 19, 20 या 17 डिरेक्टरेट है चली हो time वाप संपूर्ण भारत में टोटल 17 निदे साले है option D वाले सही है question 21 NCC के धोज में गहरा निला रंग NCC के किस वर्ग को दर्शा आता है option है army wing को B novel wing को C air wing को या फिर D तीनो wings को time शुरू हो चुका टोटल तीनी wings है न NCC में तो जो इसमें dark blue color होता है वह NCC के किस wing को दर्शा आता है option आपके सामने है army novel air या फिर तीनों को चलिए जल्दी time आप तो गहरा निला रंग डार्क बलू ये novel wing को दर्शा आता है option B वाले साहिए question 22 C A T C का पूरा नाम लिखो option है combine annual training camp B combined annual trekking camp C combined annual training camp या फिर D combined annual training campus time शुरू हो चुका spelling भीहां देना थोड़ा mistake करेंगे फसेंगे limit time है पंदरा सेकंड का time मिलेगा एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा full form of C A T C चलिए जल्दी और दो सगेन time of C A T C जो हमारा home camp लगते है इसका full form होता है combined annual training camp option C वाले सही है question 23 NCC किस ministry में आता है option है स्वास्त ministry B खेल ministry C defense ministry या फिर D इन में से कोई नहीं time सुरू हो चुका NCC किस ministry में आता है चलिए फास्ट स्वास्त ministry खेल ministry defense ministry या फिर none of the above कोई नहीं time up तो NCC जो part of defense so NCC defense ministry में आता है option C वाले सही है 24 नमबर NCC के DG कौन है option है lieutenant general तरून कुमाराईच B श्री राजनाथ सी C general मनोज पांडे या फिर D lieutenant general गुर्वीर पाल सी time सुरू हो चुका NCC के DG कोन है यह director general कोन है जो NCC के head होते है option आपके सामने है चलिए fast श्री का perfect होना चीए time up तो अभी present में NCC के DG lieutenant general गुर्वीर पाल सी है option D वाले सही है next NCC का गीत कदम मिला के शन कितना में अपनाया गया option 1963 में B 1902 में C 1965 में या फिर D 1903 में time सुरू हो चुका कदम मिला के भी NCC का यह दूसरा सहूंगे तो यह कब अपनाया गया या या कब बनकर त्यार हो थी इसे accept कब किया गया 1963 में 1962 में 1965 में या 1963 में चले time आप तो NCC का गीत कदम मिला के 1963 में अपनाया गया option A वाले सही है question 26 है YEP का full form क्या है option यूथ एक्सचेंज प्रोग्रेस B यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम C YouTube एक्सचेंज प्रोग्राम EFODE Youth Excellent Program time शुरू हो चुका है YEP का full form क्या है चले जल्दी 15 सेकंड टाइम ठीक है न 20 सेकंड आपका time बसता है नहीं तो बोलिएगा तो फिर 20 सेकंड देना पड़ेगा time up तो YEP का full form Youth Exchange Program होता है option B वाले सही है next question 27 NCC के धोज में लाल रंग NCC के किस वर्ग को दर्सा आता है option A विंग को B नवल विंग को C आर्मी विंग को EFODE तीनो विंग्स को time शुरू हो चुका 15 सेकंड का टाइम में बसता है तो आप लोग टेस्ट पूरा देंगे daily NCC के जंड में जो लाल रंग होता है वह NCC के किस वर्गें किस विंग को दर्सा आता है AR नवल आर्मी या तीनो जल्दी चेरे टाइम आप तो लाल रंग आर्मी विंग को दर्सा आता है option C वाले सही है question no.28 NCC आर्मी विंग की शुरुवात कब से हुई option 1922 में B 1950 में C 1922 में या फोड़ी 1947 में टाइम शुरू हो चुका यानी NCC आर्मी विंग के स्थापना कभूई option 1948 में 1950 में 1952 में या फोड़ी 1947 में चलिए फास्ट टाइम आप NCC आर्मी विंग की शुरुवात 1900 48 में थी option A वाले सही है question no.29 NCC का आदर्स वाक क्या है option ए एकता और इमांदार B. एकता और अनुसासन C. तेज और बुद्धी मान या फोड़ी अनुसासन और साहस टाइम शुरू हो चुका अदर्स वाक आपको फसाने के लिए दिया गया difficult word उज़ किया इसका मतलब होता है NCC का मोटो क्या है चलिए अभी तो सबको सबका आंसर परफेक्ट होना चीए option ध्यान दिजिएगा टाइम आप NCC का अदर्स वाक एकता और अनुसासन होता है option B वाले सही है next 30 नंबर NDA का पूरा नाम लिखो option ने national defense academic non defense academy national defense academy national defense academy national defense academy टाइम शुरू हो चुका यानि full form of NDA spelling ध्यान देना नहीं तो फस होगे total 44 questions टेस्ट पूरा दीजेगा और जो लोग नए होगे चनल सब्सक्राइब नहीं की होगे तो आपको नोटिकेशन नहीं जाएगा अब चनल सब्सक्राइब करके bell icon प्रेस कर देंगे चले टाइम आप national defense academy होता है option D वाले सहीर 31 NCC की अस्थापना शन कितने में हुई थी option 1942 में B 1950 में C 1902 में R4D 1914 में टाइम शुरू हो चुका है हुए न्माज NCC established चले जल्दी perfect होना चीज़ सभी का NCC के स्थापना कभी गोड़ जोश टाइम आप NCC के स्थापना 1948 मुई थी option A वाले सहीर question 32 NCC कैड़ेट की कंपनी में कितने कैड़ेट्स होते हैं option 140 कैड़ेट्स B 150 कैड़ेट्स C 160 कैड़ेट्स टाइम शुरू हो चुका NCC NCC कैड़ेट्स की एक कंपनी में कितने कैड़ेट्स होते हैं चले जल्दी कितने से परतीसत तक वालों को B certificate परिच्छा में B grading दी जाती है option ए 70% से 75% B 15% से 75% वालों को C 60% से 80% या आफ़ो D 60% से 75% वालों को टाइम सुरू हो चुका यानि कितना से कितना परिच्छंट के बीच में आपका नमबर आएगा तो आपको B certificate पर इच्छा में ब्रेवो ग्रेडिंग से पास किया जागा option आप पर शामने है चले जल्दी B हो A हो C हो सब में सेम होता है ग्रेडिंग का पर्सेंटेज टाइम आप तो correct अंसर होगा option D 60% से 75% में अगर आप आते हैं तो बीग्रेडिंग 34 RDC का अर्थ क्या है option है Republic Day Campus B Republic Day Camp C Real Day Camp Republic Daily Camp Time शुरू हो चुका Full form of RDC सभीक आंसर पर्फेक्ट होना चीए चलिए जल्दी Spelling ध्यान देना RDC जो दिल्लीम होता न अभी बंदे सेलेक्ट होके गए Time Up RDC का अर्थ Republic Day Camp Option B वाले सही है Question 35 OTA का पूरा नाम लिखो Option Office Training Academy B Officer Trekking Academy C Officer Training Academy या फिर D Officer Training Academy Time शुरू हो चुका Full form of OTA चलिए चलिए जल्दी OTA का full form या पूरा नाम क्या होता है Option ध्यान दिजेगा Spelling Good Jaws चलिए टायम आप OTA का full form होता है Officer Training Academy Option D वाले सही है Question 36 Army का सबसे बड़ा Rank बता है Option ध्यान शिपाही B. Colonel C. General या फिर D. Phil Marshal Time शुरू हो चुका है Army का सबसे बड़ा Rank कौन सा बता है चलिए जल्दी शिपाही Colonel General या फिल्मर्स यानि Which is the highest rank of the Army Time up Army का सबसे बड़ा Rank General का होता है Option C वाले सही है Next Question 37 NCC के Head कौन होते है Option ध्यान रच्छामंत्री B. DG यानि Director General C. थलसना ध्याच या फिर D. A. D. G. यानि Additional Director General Time शुरू हो चुका है Who is the Head of NCC? रच्छामंत्री D. G. थलसना ध्याच या फिर A. D. G. बच्च वाला Question है Time up NCC के Head D. G. यानि Director General होते है Option B वाले सही है Question 38 NCC में Students को क्या कहते है Option Students B Soldiers C Civilian या 4D Cadets Time शुरू हो चुका है आर्मी इनिफर्म B खाकी इनिफर्म C. आर्मी इनिफर्म या फिर D. नन अफ दीज Time शुरू हो चुका है NCC का इनिफर्म क्या है चलिए फास्ट आर्मी इनिफर्म खाकी इनिफर्म आर्मी इनिफर्म या फिर इनिमें से कोई नहीं Time up NCC में जोब लोग इनिफर्म इनिफर्मी इस करते हैं Option B वहले सही है Question number 40 भारत में NCC के कुल कितने बटालियन है Option 820 बटालियन B 834 बटालियन C 840 बटालियन या फिर D 814 बटालियन Time शुरू हो चुका भारत में NCC के कुल कितने बटालियन है 820, 834, 840 बटालियन या फिर 814 बटालियन चलिए जल्दी सभी लोग टाइम अप तो अभी भारत में 814 बटालियन है option D वाले सही है question number 41 NCC में activities के लिए कौन जिमेदार है option is CO, BANO, CDG या फिर डिफेंस मिनिस्टर time सुर्य हो चुका NCC में जो भी activity या नि कारेकरम होता है उसके जिमेदार है किसकी होती है option is CO, BANO, CDG या फिर डिफेंस मिनिस्टर time up तो correct answer होगा option B, AANO की होती है जो की full form होता है associate NCC officer जो NCC teacher होते है 42 number NCC के धोज में हलका नीला रंग NCC के किस वर्ग को दरसाता है option है army wing को B, novel wing को C, air wing को या फिर तीनो wings को time सुरू हो चुका चलिए जल्दी जो NCC का light blue color है वह है NCC के किस वर्ग को दरसाता है आर्मी विंग, नवल विंग, या फिर एर विंग या फिर तीनों को time up तो light blue यानी हलका नीला एर फोर्च यानी एर विंग को दरसाता है option C वाले सही है फोटिथ्री नंबर NDA कहां स्थिती है option मुंबई में B । दिल्ली में C देहरादून में या फिर भी पूड़े में time सुरू हो चुका NDA कहां स्थित है option आपको शाम नहीं है मुंबई में B । दिल्ली में C देहरादून में या फिर दी पूड़े में, इसके बाद और एक question बचा है, चले time up, तो end ये, खड़क वासला पूड़े में, तो option D वाले सही है, पूड़े में, last question, एन सीसी दिवास, नॉबर के, किस डेट को मनाया जाता है, option है, चौथर रविवार को, B तीसरे रविवार को, C दूसरे रविवार को, या फिर D पहले रविवार को, time शुरू हो चुका, यानि, when we celebrate NCC day, ये दे दिए कि नॉबर में ही मनाते हैं, लेकिन कब, option, fourth Sunday, third Sunday, second Sunday को, या फिर first Sunday को, time up, तो NCC दिवास, नॉबर में प्रतेक वार्स, नॉबर के, चौथ हे, रविवार को मनाते हैं, option A वाले सही है, तो आज के विनर कौन को नहीं, comment करका बताएगा, विनर वही होगा, जिनका, 44 में 44 answer सही होगा, आप सभी को, कॉंगरी चुले सन, आप लोग व जलती है, साम में 7 बजे कंडिव करेंगे, और चैनल ये वाला भी आप लोग सुस्क्राइब करेंगे, दोनों चैनल, तो मिलते हैं next, क्विस्टेस के साथ, अभी के लिए इतना ही, सभी को बेस्ट अपलाएग, धन्यवाद, जवहिन.